वो भी द्रव सरूप ही है, उसकी जो किरिया है, करता भी द्रव सरूप, करम भी द्रव सरूप और किरिया भी द्रव सरूप, प्रदेश भेद रूप भिन बस्तुए नहीं। इतनी शीबात यहाँ निसकर्श रूप में इस कलस में कही आचारदेव ने, कि एक ही द्रव करता रूप, करम रूप और किरिया रूप परणमन करता है, एक द्रव, दो द्रव द्रव की परियाओं का करता नहीं होता है, सब द्रव अपनी अपनी परियाओ के करता है, यह बात निसकर्श रूप में आचारदेव ने कही है, देखो ये सारी बातें अभी कलस में आगे खुला सा करने वाले हैं अचार दिमें बाबन नम्मर का कलस है एक परिणमति सदा परिणामो जायते सदाई कश्य एकस परणति ही स्याद अनेक मपी अनेक मेव यतहा एक परिणमति सदा वस्तु एक ही सदा परणिमत होती है एकस्य सदा परिणामा जायते एक के ही सदा परिणाम होते हैं अर्थात एक अवस्था से अनवस्था एक की ही होती है और एकस्य परणति एक की ही परणति माने क्रिया होती है यतहा क्योंकि अनेकम अपी एकम एप अनेक रूप होने पर भी एक ही वस्तु है भेद नहीं अनेक रूप मनें के एक ही वस्तु करता रूप होती है एक ही वस्तु कर्म रूप होती है एक ही वस्तु क्रिया रूप होती है परिणमन रूप होती है एक के ही तीन भेद हैं कोई तीन चीज़ें अलग अलग नहीं है इतना यहां आचार देव ने इशिद्ध किया एक कहा परणमती वस्तु एक ही सदा परणमित होती है केने का मतलब क्या है कि दो द्रब मिलके कोई एक परिणाम करते हों ऐसा बिलकुल नहीं एक द्रब एक परिणाम करता है दो द्रब हैं तो उसके दो परिणाम होंगे यह बात अलग है असल में सारा भ्रहमकव होता है कि जब दो द्रब एक समय में और एक से परिणाम करते हैं भ्रम कब होता है कि जब दो द्रब एक समय में एक से परिणाम करते हैं क्या एक रूप परिणमते हैं तो अपन को भ्रम हो जाता है कि मानो दो द्रब्यों ने मिलके कोई परिणमन किया इब्रम हो जाता है और दो द्रब क्या जगत में तो अनन्त द्रब पूरी नदी की बाढ़ा समझ में नबाद तो पूरा प्रवा उसमें एक बूंद पानी की दूसरी बूंद को खिसका रही है आगे ऐसा नहीं एक एक पानी का अनू अनू पर्मानू पर्मानू अपनी योगता से गमन कर रहा है आगे के पर्मानू को पीछे का पर्मानू धक्का लगा रहा है एसा नहीं इतनी स्वतंत्र विवस्ता है भले एक साथ परणमन करते हैं एक जैसा परणमन करते हैं लेकिन करते परणमन सब द्रब अपना अपना है किसी एक परणमन को दो द्रब कर दें अथवा एक द्रब दो द्रब जो के परणमन को कर दे ऐसी बिलकुल बस्तू की बिवस्ता नहीं एक ही द्रब परणमित होता है उसमें परणमन करने की सामर्थ है और वो श्वयम अपने परिणाम रूप परणमित होता है उसको अपने परिणाम करने की उसमें कर्तुत तो सकती है कर्मत तो सकती भी है और कर्तुत तो सकती भी है और वो परणमन निरंतर होता रहे एक परणमन का उत्पाद फिर वै, उत्पाद वै, उत्पाद वै, उत्पाद वै यह जो चलती रहती है धारा उसका नाम क्रिया है बनाषिदाशी ने बहुत बड़ी आनवात किया इसका करता परणामी दरव करम रूप परणाम क्रिया पर जय की फेरनी वस्तु एक त्रैनाम करता परणामी दरब परणमन करने वाला जो दरब है जिस दो दरब परणमित हुआ है बोई दरब करता है देखो जो परणमित हुआ सो करता और जो परणमन हुआ सो करम कोई न कोई वस्तु परणमेगी न तो जो परिणमित हुआ सो कर्ता और जो परिणमन हुआ सो कर्म कर्ता परिणामी दरब कर्म रूप परिणाम जो कर्म है वो ही परिणाम है या जो परिणाम है सो कर्म और किरिया परजय की फिरन परिया का फिरन फिरना माने एक के बाद एक एक के बाद एक के बाद एक होना किरिया परजय की फिरन वस्तु एक तर्ण एक बस्तु के तीन नाम हैं एक बस्तु के तीन काम हैं एक बस्तु के तीन सुभाव हैं बैसे तो बस्तु अनंत धर्म वाली है अनंत सुभाव वाली है लेकिन यहां चर्चा चूकी करता करम की चल लए न तो आचार देब के रहे हैं एक वस्तू स्वयम परण में थोती है अपने कारी रूप परण में थोती है करम रूप परण में थोती है एक ही वस्तू करता है एक ही परणाम उसका करम है एक समय में एक बस्तू का एक परिणाम बू बात छोड़ो के अनंद गुणों के अनंद परिणाम लेकिन एक गुण की अपेक्षा देखो तो एक समय में एक परिणाम होगा तो एक करता एक परिणाम और एक किरिया किरिया एक समय के परिणाम को नहीं कहते लेकन जो धारा रूप चल रही है ना परणमन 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 जैसे एक समय का जानना उक कर्म है और जानते रहना तो किरिया है किरिया परजय की फिरन परणय का फिरना फिरना एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक उसको क्रिया का तो बस्तू एक त्रह नाम करता भी वो ये बस्तू है करम भी बस्तू है बस्तू से भिन नहीं और क्रिया भी बस्तू की फिरन है वो भी कोई बस्तू से भिन चीज नहीं मने प्रदेश भिन्न होते हैं उसको भिन्न कहा जाता है आगम भासा की सैली में बस्तु विवस्था की द्रिष्टी से भिन्नता का मतलब जहां प्रदेश भिन्न होते हैं उसको भिन्न कहा जाता है दो द्रब जिनके प्रदेश भिन्न हैं उनको भिन्न कहा जाता है और जहां जिनके प्रदेश अभिन्य होते हैं करता का, करम का, क्रिया का, सटकार कों का प्रदेश बस्तू से अभिन्य हैं एक अभिन्य बस्तू के छे काम हैं तो वहां भिन्य नहीं कहा जाता यहां बस्तू सरूप की अपेक्षा कथन है बस्तु भूत कथन है ये अब अब ये बस्तु भूत कथन की चर्चा चल ले ही अभी तो अभी तो जीव में इस्थूल भ्रह्म पड़ा है अभी तो परद्रब के करता पने का मिठ्या अहंकार जीव का नहीं छूटा अभी तो जीव में परद्रब भिन्न है और मैं भिन्न हूँ सरीर का एक-एक परमानू भिन्न है और मैं भिन्न हूँ एदो की भिन्नता भी बास्तम में भास्त नहीं होती देखो कहना चीज अलग है और अंदर में भाव भासन में आना अलग चीज है कहने में तो आ जाता है कि शरीर भिन्ने और आत्मा भिन्ने है लेकिन अभी प्राय में तो बैठे कि जो उंगली हिलती है ये मेरे हिलाने से नहीं हिलती ये उंगली के परमाणू भिन्न द्रब है ये भिन्न द्रब हो मेरा परणमन भिन्न है इन परमानों का परणमन भिन्न है क्योंकि दो द्रब्यों के परदेश भिन्न है और जहां परदेश भिन्न होता है मां सब कुछ भिन्न होता है समझ में न बात तो यहां जब बस्तु की अपेक्षा कथन चल रहा है तो भिन्न माने क्या कि जिनके प्रदेश भिन है वे बस्तुए भिन है भिन प्रदेश वाली बस्तुए भिन उनके करता भिन उनके करम भिन और उनकी किरिया भी भिन जब दो भिन भिन प्रदेश वाली बस्तुए हैं तो एक बस्तुव दो भिन प्रदेश वाले द्रब्यों का करता नहीं हो सकती करम नहीं कर सकती उनकी किरिया नहीं कर सकती और दो भिन प्रदेश वाली बस्तुए किसी एक कारी को नहीं कर सकते एक बस्तु दो द्रब्यों के बिन प्रदेश वाली बस्तुओं का कारी नहीं कर सकता दो बिन प्रदेश वाली बस्तुओं मिलकर किसी एक कारी को नहीं कर सकती यदि दो बस्तुओं हैं तो उनके कारी भी हमेशा दो हो कहने का मतलब क्या है कि ऐसा ही लगता है कि इसने इसका काम कर दिया इसने इसका काम कर दिया यह लगता कब है कि जब दो द्रब एक साथ एक गुरूप परडमित होते है बस भी चल लगी है और बस में बैठी सवारिया भी चल लगी है चल लगी के नहीं क्यों बस में जो सवारियां बैड़ी हैं भे बैड़ी हैं के चल लाई हैं क्यों बताओ बैड़ी हैं के चल लाई हैं बैड़ी बैड़ी चल लाई है मोटर साइकल चलती है अपन बैड़े हैं तो बैड़े बैड़े अपन भी चल लाई के नहीं चल लाई तो प्रशनी ये है कि मोटर साइकल चल लए है इसलिए अपन चल लए है कि अपन चल लए है इसलिए मोटर साइकल चल लए है ये समझ में अजाबे अब लगता क्या है कि हम चल लए है बो चल लए है बो चल लए है इसलिए हम चल लए हैं बस पर इतनी बात समझ में नहीं आती कि बो भी चल लाए और हम भी चल लाए हम अपनी योगता से चल लाए बो अपनी योगता से चल लाए ख्याल बेन बाद एक काल दोनों का एक है परिणमन दोनों का एक साहे एक दिसा में चल लाए इसलिए भ्रहम हो जाता है कि उसने हमें चलाया और हमने उसे चलाया ड्राइवर बस को चलाता है कि बस ड्राइवर को चलाती है बुलो अब दो काम एक साथ एक समय में हो रहे कि बस भी चल लए यह और ड्राइवर भी चला और ड्राइवर का योग और रूप योग चलाने रूप परणिमन कर रहा है बस चलने रूप परणिमन कर रही है तो ड्राइवर ने बस को चलाया कि बस ने ड्राइवर को चलाया यह अहंकार हो जाता है कि ड्राइवर बस को चलाता है पर बस में बस में चलने की योगता है के ने पेट्रोल से मतलब नहीं है कि पेट्रोल डीजल ना हो तो चलेगी पेट्रोल से भी नहीं चलती क्या बस खड़ी रहती है पेट्रोल से टंकी भरी रहती हो चलती नहीं पेट्रोल चलाता है अरे भाई यही तो समझना है एक एक परमाणू का पर्णमन बिलकुल सतंत्र अपना अपना कारी करता हुआ प्रतिभासित हो यह तो मोटे मोटे उधारण है एक परमाणू भी किसी दूसरे परमाणू का करता हुआ प्रतिभासित नहुएं अब वो यहां नहीं है बात के बहुत बस्तोे इसकंदर रूफ हैं पिंडर रूफ हैं अब इस पुस्तक को अपन्ने उठाया है ते पुस्तक कितने पुद्गल के परमाणूं से बनी हुई है अनन्ते पर्माणूं से बनी हुई है तो एक पर्माणू उठता है तो साथ में कितने उठते हैं अनन्त उठते हैं तो किस पर्माणूं के कारण कौन सा पर्माणूं उठा सम्मे उठने की योगता है एक समय में किसी के कारण कोई नहीं उठा सम्मे उठने की योगता है इसलिए उठे इसे अनन्त पुद्गल लोग द्रब्यों से बने हुए जो इसकंद है बे एक साथ एक रूप परणिमित होते हैं एक से कारी रूप परणिमित होते हैं लेकिन परिणमन सब का अलग अलग है परिणाम सबके अलग-अलग है किरिया सबके अलग-अलग है करता सबके अलग-अलग है एक-एक परमाणू उस समय उस एक-एक समय के अपने परिणमन का करता है कोई भी परमाणू भले है नंत द्रब एक साथ एक दिसा में गमन कर रहे है लेकिन एक पर्माणू, दूसरे पर्माणू के गमन कराने में रंच मात्र भी काराण नहीं, सैयोगी नहीं निमित निमित करके भ्रह्मत पालो ये निमित्ता धीन द्रश्टी और बेवहारा धीन द्रश्टी ने जीव को सत्यार्थ बस्तू के स्वरूप को समझने ही नहीं आचारी केते हैं भाई एक बार निश्चे का यथार्थ बस्तू स्वरूप को देखने का चस्मा लगा एक बार सत्यार्थ बस्तू स्वरूप औरिजिनल बिन लाग लपेड का एक एक सुद्ध द्रब के सुभाव उसका गों सुभाव उसका पर्णमन सुभाव उसका करता सुभाव करम सुभाव करन सुभाव संप्रदा नपादा नधी करन एक बार बिल्कुल बस्तू को श्वतंत्र रूप से जान दे सारे चस्मों उतार के रख दे फिर भले अनंते द्रब एक साथ परणमन करो कोई दिक्कत नहीं जब एक बार द्रिष्टी में सत्यार्थ बस्तू का सुरूप दिखाई दे गया फिर भले अनंते द्रब एक साथ परणमन करो कोई किसी को निमित बनो चाहे नहीं बनो अपन को वस्तू श्वतंत्र ही भासित होगी द्रिष्टी में लेकिन जब तक ये वस्तू की श्वतंत्र ता स्वाधीन ता उसका अपना अपना भिन भिन सुभाव जब तक ग्यान में द्रिष्टी में निर्ड़े में यथार्थ भासित नहीं होता भाव भासन में नहीं आता तब तक मोटा देखने की जो द्रिष्टी है ना मोटा देखने की परियाय द्रिष्टी निमितादहीन द्रिष्टी ब्योहार द्रिष्टी एह हमें कभी सत्यार्थ बस्तु के सुरूप को देखने ही नहीं देखने ही अब तुम मोटा चसमा लगाखे और कोई शुख्ष्में चीज़ को देखना चाहो नहीं देखेगा शुख्ष्में चीज़ को देखने के लिए सुख्ष्म दरसी चाहिए इस साफ पेज़ है बिल्कुल पानी साफ बिल्कुल छान लिया चनने से अब इसमें तो कुछ नहीं है कि अब तुम्हारी इन आखों का काम बंद हो गया इन से जतना देख सकते थे वो दिख गया अब इसमें और भी कुछ है क्या कि इसमें बहुत है लेकिन तुम्हारी इन मोटी आखों से काम नहीं चलेगा और मोटे चस्में से भी नहीं देखेगा अब अब सुक्ष में दर्शी चाहिए उस सुक्ष में दर्शी से देखोगे तो जो इन आखों से नहीं देखता वो उससे दिखाई देगा तुम्हें ऐसे ही आचार देव यहां कहते हैं कि भाई परियाय द्रश्टी से इस्थूल द्रश्टी से निमिता धीन द्रश्टी से बेवहारिक द्रश्टी से लिखे दिया आचार देव ने पहले ऐसा अनादी रूड मूढ लोगों का बेवहार है यह अनादी रूड बिवहार अनादी से रूड मैंने चली आ रही है परमपरा मैं बोलता हूँ मैं चलता हूँ मैं खाता हूँ मैं पीता हूँ चली आ रही है परमपरा कब से? अनादी से किसने पढ़ाय था तुम्हें के ये बोलो मैं खाता हूँ मैं चलता हूँ मैं बोलता हूँ एक किसी ने नहीं सिखाया मिठ्यातु के संसकार तुम्हें किसी ने नहीं दिये फिर भी अनादी काज से चले आ रहे है और तत्तु के संसकार सिखाय सिखाय भी नहीं डल रहे क्या थत्ध को जिन्वाणी ग्यानी गुरू सिखा रहे हैं समझा रहे हैं पढ़ा रहे हैं अरहन्त भगवन्तों ने भी अन्हंत बार समोशनन में बैट के समझा looks नेसे दिब धुनी से तो भी इसको सत्ध थत्ध के वस्तु सरूप के संस्कार नहीं पड़े एसे गेहरे मित्या संसकार अनाधिकाल से पड़े हैं लोक में भी ऐसा होता है कि बच्पन से जिसको जैसे संसकार पड़ जाए है फिर ओ संसकारों का मिटना उसका बहुत मुश्किल होता है कोई विशेश भाग साली जीव हो अच्छी होनहार बाला जीव हो तो अपने उन संसकारों को छोड़ कर सही रास्ते पर आ जाता है तो नहीं तो जो संसकार बच्पन से जैसे पड़ गए वो जीवन परियंत छूटना उसका मुश्किल हो जाता है कठिन होता है भगवान के समोसरन में जा जा कर भी नहीं छोड़े हमने संसकार खोटे संसकार मिठ्यात के संसकार अनिकी तो क्या बात करो ख्याल में नहीं बात सीख बिना नर सीखत है नर नहीं किसमें नहीं है संसकार बोलो कर्तथ तो कि देह जीव को एक गिने कौन सा जगत में ऐसा मिठ्यादिष्टी जीव है जिसमें जी संसकार ना हो भले एक इंद्री आदिक जीव बोल नहीं सकती तुम्हें अपने हाव भाव से कुछ समझा नहीं सकती लेकिन उनको भी देह में एकत बुद्धी है और अनन्त एकत बुद्धी है अरे भावी आचर्यों का ये कहना है कि इसी एकत बुद्धी के अपराद के फल में तो बे एक इंद्री में पोचे है कौन पोचता है एक इंद्री में सत के तत के तत सत तत की करता रहे निरंतर विरादना और मिठ्यात की करता रहे अरभ है इसमें लिखा है नियम सार में प्रती क्रमन अधिकार में एक गाता लिखी है मिठ्यात आदिक भाव की की जीव ने चिर भाव ना सम्यात तो आदिक भाव की पर की कभी न प्रभाव ना अनादिकार से सीख में न कोई नहीं सिखा रहे है किसने सिखाय था जी सरीर को अपना मानना मैं चलता हूँ मैं बोलता हूँ मैं खाता हूँ मैं पीता हूँ किसने सिखाय था का ट्रेनिंग ली बहिया यह जो मकान है जिसमें तुम रहते हो इसको अपना माना करे कहां सीखे हो और यह मकान है इसको अपना मत मनना इस सिखाय सिखाय नहीं सीख रहे सरीर है इसको अपना नहीं मनना रागादी भावों को अपना नहीं मनना करम नो करम को अपना नहीं मानना भगवान सिखा रहे है आचारी सिखा रहे है जिन्मानी सिखा रही है और रोज सिखा रही है रोज पढ़ा रही है सनमार्ग पर चलना सिखाती रोज जिन्मानी क्या लेकिन हमने नहीं मानी जिन्मानी सिखा रही है लेकिन जिन्मानी की मानी का है हमने बेप्राणी सो ग्यानी जिन जानी जिन्मानी जानी जिन्मानी और अब इसका उल्टा कर दो बेप्राणी अग्यानी जिन नहीं जानी जिन्मानी और ना जिन्मानी जिन्मानी सीधी सी बात है तो जिनमारी सिखा रही है, भाई ये सिखा रहे हैं, आचायर देवे के गाथा में एक-एक कलस में सिखा रहे है, ये कैसे, उन्हों कैसी पड़ाई बता हो ये ऐसी उच्च कोटी की पड़ाई नहीं है एक प्राथ में भूमिका की पड़ाई है जेन दर्शन में उच्च कोटी का कुछ है नहीं सही पूछो तो कोई उच्च कोटी है नहीं परिणामों की उच्च कोटी होती है लेकिन जानने में ये उच्च कोटी और नीच कोटी ऐसा नहीं है कुछ उच्च नीच का बेद नहीं है ये जो पढ़ाई है ये पहली किलास की ये पढ़ाई है एक द्रब दूसरे द्रब का करता नहीं है ये पहली किलास की पढ़ाई है पहली किलास समझे पहली किलास का क्या मतलब यह है बोलो पहले गुनिस्थान पहले गुनिस्थान वालों को पढ़ा रहे हैं ये कुछे गोई स्थान बालों को नहीं पढ़ा रहे क्योंकर बे पढ़ गा इस बात को बे समझ गा इस बात को उनको भावासन हो गया इस बात का उन्होंने अचारियों की बात को मन लिया उनको नहीं पढ़ा रहे जितनी भी पढ़ा ये भूल है न एक द्रब को दो द्रब का करता मानना या दो द्रब्यों को एक द्रब का करता मानना यह भूल है ना भूल है ना तो यह भूल किसकी सुधारना है जिसकी भूले है उसकी के जिनकी सुधार गई उनकी समझ मैं ने बात इलाज बीमार का होता है के जो स्वस्ते उनका होता है तो सही बात ये है कि जिन्वानी का 99% उपदेश तो उन अज्ञानी जीवों को है जिन्होंने आज तक सम्मेक दर्शन को प्राप्त सच बात ये है सारी जिन्वानी अज्ञानी जीवों को अपना अज्ञान मिटाने के लिए मिठ्यातम नास वेको ग्यान के प्रिकास वेको और आपा पर भास वेको भानुसी यह उद्देस है जिन्वानी का तो मिठ्यात का नास करना और ग्यान का प्रिकास करना तो मिठ्यात का नास सम्मेक देश्टियों को करना है कर मिठ्या देश्टि को करना है सम्मेक देश्टी कुछ ने तो अपना काम कर लिया उसके तो मिठ्यात का नास हो गया उसके तो सम्मेक ज्यान की प्राप्ति हो गई उसको बस्तू का सुरूब ख्याल में आ गया अरे उसको वह तो मोख्ष मारगी हो गया केली करे सिव मारग में जगमाही जिनेस्वर के तब वो तो मोक्ष मारगी हो गया तीनों सिम्मक चारी लिखा ना उत्तम अंतरात्म हो मद्यम अंतरात्म हो जगन अंतरात्म हो तीनों सिम्मक चारी ख्याल में ही ना बाद तीनों सिम्मक चारी ऐसे ऐसे भरम पड़े हैं पड़े हैं के पाड़े हैं भगवाएं जाने पंचम काल में धरम नहीं होता बता इसका मतलब समझी इसका मतलब सम्मक दर्सन नहीं होता धरम दर्सन और धरम द्यान अलग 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 चीज नहीं है धरम द्यान नहीं होगा तो सम्मक दर्सन और मोक्षमार कर से हो जाएगा सम्मक दर्सन सम्मक ग्यान सम्मक चारित और धरम द्यान यह अलग अलग चीज नहीं है सम्मक दर्सन धर्म है क्या धर्म है बोलो सम्मक ग्यान धर्म है क्या धर्म है सम्मक चारित धर्म है क्या धर्म है तो धर्म है तो सम्मक दर्सन होता है कर नहीं पंचम काल में किसी भी चित्र बात करते हैं जगत धर्म दियान नहीं होता है सुभ दियान होता है तो सुभ दियान तो मिठ्य दिश्टी को भी होता है सम्मेक दिश्टी तो धर्म दियान का धारी होता है धर्म दियान का स्वामी तीन धर्म दियान के स्वामी लिखे चोथे गुणिस्थान वर्ती सम्मेक दश्टी जगन अंतरात्मा और उत्तम अंतरात्मा तीनो धर्म ध्यान के स्वामी लिखे नियमसार में सब जगह जगह लिखा है कहां कहां बताओ पढ़ पढ़ के सारी जिन्मानी लेकिन वो यह न उल्टा चस्मा चस्में उल्टा लगा लिया तो वो सही बस तु सरू बिखा ही नहीं देता जो समझना चाहिए असल में क्या है जीव ऐसी उम्ठी बांद कर बैठा है कि उम्ठी तो ऐसी अही रहेगी इसे तो छोड़ना नहीं अब तुमें जो सुनाना है उसो सुनाओ बस चाहिज इतनी जिनमानी सुना दो तुमारी हमें सुनने नहीं हमें अपनी सुनाना है सारे जगडे की जड़ाई ये है कि जो हमारा मिठ्या अभीप्राय मिठ्या मानता मिठ्या चिंतन मिठ्या विचार अनादी काज से चले आ रहे हैं वो हमें अपनी बात जगत को सुनाना है जिनमानी के नहीं सुनाना ख्याल में ने बात पर देखो अग्यानी है मिठ्या देश्टी है वो जिनमानी को एक तरफ रख दे और फिर जो को सुनाएगा वो सही सुनाएगा गलस सुनाएगा अरे भाई मिठ्या द्रिष्टी की बात बात तो ग्यानियों की प्रमानिक है लेकिन बे मिठ्या द्रिष्टी भले सास पड़े सुनावे लेकिन आचारियों की बाणी पड़े और आचारियों की ही सुनावे और आचारियों के अभी प्राज से ही सुनावे तो सुनने योग है और आचारियों की न पढ़े न आचारियों की सुनावे तो सुन मिठ्या दिश्टी से सुनने योग भी नहीं ख्याल में न बात सुनने योग भी नहीं और अभी पराय उसमें अपना मिलावे तो भी सुनने योग नहीं आचारियों की बढ़नी आचारियों का भी प्राय पर अभी प्राय ख्याल में होगा तो तो अभी प्राय निकालेगा और ख्याल में ही नहोगा तो क्या निकालेगा फिर तो यह बात यहां आचार देप करते हैं देखो प्रात्मिक भूमिका की बाते हैं यह उची नहीं है क्योंकि जिनको अपना अज्ञान दूर करना है जिनको अपनी मिठ्या मानता दूर करना है और जिनको वास्तम में अभी मोक्ष महल की पहली सीड़ी पर कदम रखना है उनको यह निर्डे करना पड़ेगा क्यों कि मिठ्या द्रिष्टी का सबसे बड़ा मिठ्या तो ही ये है कि मैं परद्रब का करता हूँ और परद्रब मेरा करता है मैं परद्रब का भला बुरा कर सकता हूँ और परद्रब मेरा भला बुरा कर सकते है मैं परद्रब का कारी कर सकता हूँ परद्रब मेरा कारी कर सकते हैं ये जो मिठ्याद रष्टी का भ्रहम है ये मिठ्याद रष्टी का है तो सबसे पहले जब तक भ्रहम नहीं तूटेगा तो मिठ्याद कैसे चूटेगा और सत्य तत्य की जानकारी नहीं होगी तो सम्मेक दर्सन प्रिगट कैसे होगा ग्यान प्रिगट कैसे होगा बो कैसे अग्यानी को कैसे मुक्षमार हो जाएगा बताओ जिसे वस्तु सुरूप की खबर नहीं है जिसे तत्व ग्यान की खबर नहीं है अरे जिसे भी मैं आत्मा हूँ इस सुरूप की भी खबर नहीं है और आत्मा के सुद्ध बुद्ध चैतन सुभाव की खबर नहीं हूँ जिसके लक्ष से जिसके आस्रें से जिसके अन्भव से सम्मिक दसन से लेकर सिद्ध दसा तक की अवस्ताएं जिसके आस्रें से प्रिगड होने बाली है धर्मी के आस्रें अवलंबन के बिना धर्म की परियाए कभी तीन काल में प्रिगड नहीं होती नियम है धर्म कहता ही उस परिणाम को है जो धर्मी का लक्ष करके प्रिगड होता है और इसलिए जो धर्मी की सरद्धा है उसके नहीं हम सम्मेक दर सले है जो धर्मी माने त्रहिकाले ग्यायक सुभा भग्मान अत्मा है उसका यथार्थ जानपना अनुभाव पूर्वक उसका नाम सम्मेग्यान है और जो धर्मी में सुरूप की रमरता है सुरूप चर्लम भले च्छण भर के लिए सही लेकिन उप्योग की जो सुरूप में स्थिर्था हुई उसका नाम सम्मेग्यान है तो तीन धर्म के परिणाम है धर्मी है एक धर्मी का लक्ष है एक लेकिन एक के लक्ष से प्रिगट होते है टीन तीन एक के लक्ष से प्रिगट होते है उसी की सरद्धा सम्यक दर्सन उसी की सरद्धा सम्यक ज्यान और उसी की सरद्धा सम्यक सारी जिन्मानी इस कथन से भरी हुई है पूरी की पूरी लेकिन जिनकी होनहार भली है उनको समझ में आएगी जिनकी होनहार अच्छी नहीं है उनको जिन्मानी की बातें आत्मेहितकारी होने वाली है इने अपच्छ हो जाएगी नहीं पचेगी पेले तो सुनने नहीं मिलना दुर्भाग से सुनने मिल जाए तो समझ में नहीं आना ऐसा ही है जीब का दुर्भाग तेज हो तो कोई सत बात सुनने वाला नहीं मिलता सुनने वाला मिल जाए तो सुनने वाला नहीं मिलता और सुनने सुनने वाले दोई मिल जाए तो समझ में नहीं आती और समझ में आजावे तो सरद्धा में नहीं उतरती निर्णे तक नहीं पहुंसता और नेड़े तक पहुँच भी जावे तो अनभव तक नहीं पहुँचता इसलिए उत्तर उत्तर धुर्लब है और अनभव तक पहुँचे बिना कारी की सिद्धी प्रियोजन की सिद्धी धर्म ध्यान की सिद्धी मोग्शमार की सिद्धी आत्मित की सिद्धी होने वाली बुलो वहां तक नहीं पहुँच पाता है कईना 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 बीच में से इसका रास्ता कट हो जाता है और ये मार्क भेष्ट होके भड़क जाता है बस अरे अनंत काल हो गया भी या ऐसा करते करते कोई आज कल की नई बाते नहीं अनंत काल हो गया मुनि ब्रतधार वहां तक पोछ गया अनंत बार गरीबग गरीबग गया गरीबग जाने बाले को अभी तुमने देखा नहीं है उसके चरणों में साश टंग लोट जाओ गया ती गिरीबग जाने वाले के परिणाम देखोगे तो क्या मिठ्या द्रिष्टी भी हो वाहर की क्रिया निरतिचार हो शुर्द हो पवित्र हो उसकी कथनी हंडेट परशेंट आगम के अनकूल हो किसी के प्रती बैर विरोध का परिणाम ना हो तो द्रबलिंगी और भावलिंगी में बाहर से अंतर समझ में नहीं आता ख्याल में ने बात ऐसा आचरन देख़ें साच टांग नमसकार कर आजीव उसको वो दोस नहीं है उसमें कल्पना नहीं कर सकते हैं आप उसका क्रिया उसका आचरन बेवहारिक भूल नहीं होती आगम की पुरूपड़ा में अंसमात्र भूल नहीं होती क्रिया में अंसमात्र विप्रीता नहीं होती कसाय में तीब्रता नहीं होती सब चीजें बढ़िया हैं फिसम्मेक दर्शन क्यों हो नहीं है तो अभी निकाल के बताया था ना पंचे अध्याई में ऐसा नहीं है कि आत्मा की खबर न हो आत्मा की खबर है आगम में खूँ आत्मा के सुरूप को पड़ा है सुना है जाना है सुनाया है तो फिर सम्मेकदेशन क्यों नहीं है कि आगम के हिसाब से आत्मा की सरद्दा है लेकिन अनुभाव पूर्बाव आत्म तत्त की उपलब दी नहीं इसमें आये था सब्दापन ने पढ़के पढ़के बताए न क्या क्या दिक्त है मिठ्या देश्टियों सम्मेक देश्टियों एक जानवर सम्मेक देश्टियों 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 सम्मेक देश्टि को तत्त की उपलब्धी हो गई माने और उपलब्धी का मतलब ही अनभूती है क्योंकि अनभूती में ही उपलब्धी होती है आत्मा की अनभूती के बिना तो खाली बात है अनभूती के बिना तो खाली दो को यह मिसरी है खुब इसका बरणन कर रहे हैं लेकिन बरनन करना अलग चीज है और मूँ में रखके और उसका रसा स्वादन करना अभी हम बोल रहा है मिस्री मीठी होती है तुम्हें कैसे मालूं कि सास्तर में लखा है मिस्री मीठी होती है क्यों हमारी पिताजी कहती थे बड़े बड़े ग्यानी लोग कहते है ये कहना अलग बात है और मिस्री को मुँ में रखके और चखके कहना के मिस्री मीठी होती है बो लो इस मीठी में और इस मीठी में अंतर है के नहीं सब्द बेही है पहले भी कहता था मिस्री मीठी है अब भी कहता है मिस्री मीठी है तो अंतर क्या पड़ा उस समय मीठी कहता था लेकिन मिठास की अन्भूती और अब मिस्री को मीठी कहता है लेकिन मिठास की अन्भूती हो गई है बस यह सरल सी बात है कटिन नहीं एसे ही मिथ्या देश्टी कितना ही बखान करे आगम का और अनकूल करे धारना ग्यान से सास्त्र के अनकूल करे लेकिन उस में फिर भी उसको मिथ्या देश्टी कहा कि हाँ कि सास्त्र के आधार से आत्मा की बात है अनभूती पूर्वक आत्मा की चर्चा नहीं है सबसे बड़ा पॉइंट है मिथ्या देश्टी और सम्मेक देश्टी का जो अंतर नहीं तो एक द्रब्लिंगी मुनिराज नोमे गिरिवेक में जाने बाले और कहां एक जानबर सम्मेक देश्टी क्या अंतर है दोनों में बोला अंतर बताओ तो आचारियों ने अंतर बताया तत्त की उपलब्धी और अनपलब्धी का अंतर है जो जो सम्मेक देश्टी है उन्हें तत्त की उपलब्धी हुई है और उपलब्धी मने अनभूती और जो बित्या देखती है इतना सब होने के बाद चरम कोटी का बेवहार होने के बाद भी कदाचित तत्त की उपलब दी न हो बोला अनभब नहीं हो, नहीं हो सो नहीं हो अरे भाई साब इसमें ही लिखा है आगे साइद मोग्ष अदिकार की गाता है के अभब जीव भी ग्यारहम और नोपूर्व तक पड़ जाता है अभब जीव बोलो और वो सब नोमें ग्रेवेक तक किक्रिया करता है जाने की लेकिन उसे तो गारंटी से तत्त की उपलब दी होने वाली बोलो देखो एक गुर्दीप का एक बहुत जोड़दार प्रवचन था नियम सार का 110 नंबर की गाता उसे में उन्होंने ये कहा कि एक मिथ्या दृष्टी जीब अभब वो 11 अंग नोपूर्व का पाठी 28 बूलगुरों का पालन करने वाला शुकल लेस्या के परिडाम बाला और है अभब कभी भगमान नहीं बनना उसको और एक जीब है भब वो बरतमान में पड़ा है निगोद में तो ऐसा लिखा कि उस अभब जीब से वो निगोद का पड़ा हुआ भब जीब बढ़िया है वो भले लो में ग्रेप में जाने की तैयारी कर रहा है समझ में नभब लेकिन उसमें परियाय में भगवान बनने की उसमें योगता और एक निगोद में जीप पड़ा है बब है तो उसमें निगोद में पड़ा हुआ होने पर भी उसमें भगवान बनने की योगता है सभाव में ये दपी अंतर नहीं है लेकिन परियागात योगता ऐसी होती है योगता बहुत बड़ी चीज है सक्ति सम्में भब्ब में और अभब्ब में गोड़ों में कमी नहीं होती सम्में एक से गोड़ एक सी सक्तियां सब कुछ एक सा होता है लेकिन योगता ये कैसी चीज है कि एक में भगवान बनने की योगता है और एक में भगवान बनने की योगता इसा इसा लिखा है उधारन तो सरल दिया है अपन रो जाना के अनभूत कि उड़त होते हैं उड़त उसके एकाद एक हजार दानों में एक दाने ऐसा भी होता है कि वो तुम जल तो सकता है लेकिन सीज नहीं सकता यह उधारन दिया है जल सकता है सीज नहीं सकता बोलो अब बता अब तुम से जादो उसको उसमें योगता ही नहीं जिसमें सीजने की योगता है वे सीज गए और जिसमें सीजने की योगता नहीं है वे नहीं सीजे तो कोई प्रस्ण करे कि एसा अब अपराद क्या किया रहे अपराद नहीं किया योगता ही नहीं है सीजने की योगता नहीं है नोमे गिरेवेक तक चक्कल लगा के आजाएगा पंच परावर्तन करेगा संसार में लेकिन कभी अनंता अनंत काल बाद भी सम्मेक दर्शन की प्राप्ति होने वाली योगता नहीं है बोलो नहीं बनेगा भगवाई मुनी बनके और बड़ी अप पालन करके बृतादी कौर नोमे गिरेवेक तक चला जाएगा इसलिए लिखा अन्तिम ग्रीवक लोग की हद कितनी बार सरल लहें जाना हर मनुस परियाए में जी मुनी नहीं बनता द्रब लिंगी ही सही हर मनुस परियाएं بनता है पहली बात तो कितनी मनुस परियाएं इधर उधर लेके और चला जाता है जेन कुल तक यहां तक आना मुस्किल और यहां आने के बाद भी उस मुनी दसा तक पहुचना हर मनुस परियाएं में बन जाएगा द्रबलिंगी ही सही नहीं बनेगा कितनी मनुस परियाएं धारन करकर के चला जाता होगा तब एक आद बार ऐसा अफसर आता होगा जीवन में जब मुनी दसा धारन करे और मुनी दसा भी कितनी बार धारन करता होगा कि जब नोमे गरेवेक में जाता होगा बोलो उसके पहले भौत इस्थान है जाने की बेंतरादिक से लेकर और सूल में स्वर्ग तक और पहला गरेवे एक दूसरा, तीसरा, चोता, पांच मां, छट मां, सात मां, आठ मां नो मां तो अंतिम है भाई साब केना सरन है लेकिन उसके योग परिणामों का होना बहुत फिर भी जीब बहां तक पहुचा अनंत बार पहुचा ये भी आगम के सब्द है कितनी दुरलता से, कितने काल के अंतराल बाद कितने भावों को गमाने के बाद एक आद बार जब कभी ऐसे परिणाम होते होंगे तब नोमे गिरिविक में जाता है तो भी आचारिये कहते हैं अनंत बार हमने मुनी पना दारा नोमे गिरिविक तक गये अनंत बार अनंत बार मुनी पना दारा न किया बोलो पे निज आतम ग्यान बिना तो महत्वपूर्ण क्या हुगा बोलो आत्म ग्यान महत्वपूर्ण है कि बाहर किक्रिया महत्वपूर्ण है बोलो खबर ही नहीं है जीप को खबर कोई करा है तो करने को तयान नहीं उसका करने को उसकी मेहमा भासित होती है इस आत्म सुभाव की भगवन आत्मा की मेहमा नहीं आती इसका स्वरू भासित नहीं होता मेहमा नहीं आती और बाहर में कोई कुछ करता है ने किरिया तो उसकी मेहमा भासित होती ये तो नेचर है जीव का नेचर है एक मिक्ती ने एक आसन किया और दिन बर दुकान पर बेठा रहा है और एक विक्ती ने दो बार खाना खाया और दिन बर छे घंटे स्वाद जाया करता रहा है तो यह तो जनरल बात है कि लोक में बड़ा किसको माने जाएगा ब्रत करने बाले को बड़ा माने जाता है तुमने तो दो दो बार खा लिया खा लिया नहीं चर लिया यह सब बोला जाता है चलो काम करो कचु बेड़े हो सास लेके बेड़ गए काम ना करना पड़े उसकी कोई कीमत ही नहीं जगत की दृष्टी मूर्खो की दृष्टी मूर्खों की दुनिया है न मूर्द मंडली स्वाध्याय, चिंतन आत्म ग्यान, आत्म ध्यान भेद्विक ग्यान तत्त विचार, तत्त निड़े में उप्यो लगाने वाले की जगत कीमत नहीं करता क्योंकि ये सब काम होते हैं अंदर में और ये जो सब हो रहा है ये बाहर, बिल्कुल बाहर, बलकि दे की किरिया है, उसमे आत्म के परणामों का भी ठिकाना नहीं है, परणामों का ठिकाना है, एक टाइम खाया और चला गया दुकान बेढ़ा है यार हमसे वहाँ दो किचार कर रहा है ये एक आसन है उनका ब्रत है आज उनका बेसिक करवाचोत है एक मेरे बिचार आया कि जेनी करवाचोत क्यों नहीं मनाते मनाते हैं मनाने का मतलब समझते हो मनाने का मतलब ये है कि रात में चांद देखो और उसके बाद भोजन करो समझ में हैं नपा चांद देखो रात उसके बाद भोजन होता है और जेनी रात में भोजन करते हैं नहीं तो मनाओगे कैसे तुम्हारा सार्थक हो गई नहीं क्योंकि बेतो रात में करो फिर भोजन करो सब मिलके फूरी पारटी ब्रत ही ऐसा है रात में भोजन करो तुम्हारे रात में भोजन है यह दो उल्टा है रात में भोजन तो दूर उपवास करो और पानी की बून भी मुह में चली जाते तुम्हारा सारा ब्रत भंग हो जाए खंडत हो जाए और एक बात दूसरी बात किसी के कितने कोटी प्रियत्न करने पर किसी का आयू करम बढाया जा सकता नहीं है और कोटी प्रियत्न करने पर किसी का आयू करम घटाया जा सकता नहीं है बद दुआएं किसी का आयू करम घटा नहीं सकती और दुआएं तुमारी किसी के आयू करम को बड़ा नहीं सकती, इसलिए वो ब्रत फैल हो जाता है इस फाल दुखे काम जेन दर्जन में नहीं है किसी के ब्रत करने से किसी की आई भी बढ़ जाएगी अच्छा, और जो ब्रत करते हैं उनके कभी संयोग कभी योग नहीं होता काम मुबन में नहीं होता यह से थोड़ी है कि जो ब्रत नहीं करते हैं उनके वियोग होता हो इसलिए सब सोच विचार के करने वाला है जेन दर्जन सीधी बात यह है बिना विचारे करने वाला काम यहाँ भाई यह भगवान की बानी है इसका मुख उदेश, मुख प्रियोजन जीब जैसे भी हो संसार के दुखों से मुक्त हो भगवान बने इस प्रियोजन से सारी जिन्वानी खिरी है और लिखी है और एक ही उद्देश से पढ़ना चाहिए सुनना चाहिए दूसरा कोई लोके ख्याती, लाब, पूजा मान, सम्मान, आदी किसी भी अभिप्राय से जिन्वानी सुनना, सुनाना पढ़ना, पढ़ना, किसी दूसरे लक्स से करने योगो ऐसी बात है पढ़ना चाहिए पढ़ना चाहिए